तो खरगोन में देर रात बसों और कार में आग लगा दी गई। फायर ब्रिगेड ने जैसे तैसे आग पर काबू पाया। खंडवा रोड पर मैकेनिक नगर की एक घटना है। जांच के बाद अब इस पूरे मामले का खुलासा होगा। बता दें कि आज भी शहर में कर्फ्यू जारी है। तो कर्फ्यू के दौरान तीन बसों में और एक कार में आग लगाई गई। तस्वीरें आप देखिए किस तरह से तीन बसों में आग लगाई गई और एक कार को भी आग के हवाले किया गया।
खरगोन जिले में कर्फ्यू के बीच लगातार तनावपूर्ण स्थितियाँ बनी हुई है। कर्फ्यू के बीच में देर रात खरगोन में उपद्रवियों ने बसों को जलाकर खाक कर दिया है। इस वक्त हम मौजूद हैं खरगोन के खंडवा रोड स्थित एक गैरेज में, जहां पर बसों का निर्माण होता है, डेंटिंग पेंटिंग का वर्क यहां पर किया जाता है और उसके साथ साथ में जो बसों का टेक्निकल काम होता है वो भी यहीं इसी गैरेज में होता है। और देर रात यहाँ पर जो है उपद्रवी पहुंचे, उन्होंने बसों में आगजनी की घटना को अंजाम दिया। इस पूरे मामले में अगर बात की जाए तो तीन बसें जलकर पूरी तरीके से खाक हो गई हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो अन्य चार पहिया वाहन खड़े थे उनमें भी आग लगाने की कोशिश उपद्रवियों ने की है। बात की जाए तो खरगोन में लगातार हालातों को सामान्य करने के लिए पुलिस और प्रशासन जुटा हुआ है, लेकिन इन सब के बीच में उपद्रवी यहाँ पर लगातार घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं। किस तरीके से ये घटनाक्रम पूरा हुआ?
सर, हम रात को हमारे घर पर थे। पड़ोस में मारुति गैरेज है, उस उनके पास सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं। उन्होंने कैमरे मोबाइल चेक करा तो आग की लपटें जल रही थी, उनकी कार जल रही थी और इधर मेरी बसें जल रही थी। उन्होंने मुझे कॉल करा कि इमरान भाई अपनी दुकान पे आग लगा दी है और तुम्हारे यहाँ बसें न ये सब जल रही है। हमने तत्काल फायर ब्रिगेडर को फ़ोन लगाया, फायर ब्रिगेडर तत्काल आई और उन्होंने दो गाड़ियाँ आई थी उस वक्त, दो गाड़ियों से आग पर काबू नहीं पाया गया, उन्होंने और गाड़ियाँ बुलवाई। जी।
कितनी बसें जल गई हैं, कितना नुकसान आपका हुआ है?
सर, नुकसान तो बहुत ज़्यादा हो गया है। अब अपनों को क्या है, इतना गणित ज्ञान नहीं है, बाकी जहाँ तक के एक मेरा मिनिमम है साठ सत्तर लाख रुपए के आसपास का नुकसान और ज़्यादा है। अपने को ये गाड़ी का इतना नॉलेज ही नहीं है कि कितने की क्या आती है, बाकी ये सब महंगी गाड़ियाँ हैं सर, और पूरी गाड़ियाँ कंप्लीट हो चुकी थी, बस सिर्फ एक एक दो दो रोज़ का काम बाकी था इसमें।
पुलिस कब मौके पर पहुंची फिर?
पुलिस सर, हम पुलिस तो सर शायद आई नहीं थी यहाँ पर।
तो देखिए, ये इमरान हैं और ख़ास तौर पर यहाँ पर ये गैरेज संचालित करते हैं। हालात जो है वो काफ़ी तनावपूर्ण लगातार बने हुए हैं। पुलिस और प्रशासन का दावा है कि स्थितियाँ जल्द से जल्द काबू में होंगी, लेकिन इस बीच लगातार जो उपद्रवी हैं, दंगाई हैं, वो यहाँ पर चुनौती खड़ी कर रहे हैं। इस तरीके की घटना लगातार खरगोन में तनाव को बढ़ा रही है। हालांकि पुलिस लगातार अलर्ट है। गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा लगातार पूरी घटनाक्रम की अपडेट जुटा रहे हैं। सीएम शिवराज सिंह चौहान भी लगातार अधिकारियों से स्थिति को लेकर जानकारियां जुटा रहे हैं। खरगोन से कैमरा पर्सन जितेंद्र मकवाने के साथ पीयूष पारे, Bansal News.